तीन कातिल, एक कत्ल, एक पहाड़ी और एक इंसान का कंकाल। आज की वारदात एक ऐसी मर्डर मिस्ट्री है या यूँ कहूँ एक ऐसी ब्लाइंड मर्डर मिस्ट्री है जिसे सॉल्व करने में पुलिस को तीन साल का वक्त लगा। आज की कहानी एक ऐसी वारदात के बारे में जिसमें पुलिस के पास सिर्फ एक सबूत था और वो था इंसान का कंकाल। पुलिस ने उस कंकाल की पहचान करते हुए एक एक कदम को फूक फूक कर उठाया, सारे छोटे बड़े सबूतों को जमा करते गए और आखिरकार उन सबूतों की जब कड़ियों को जोड़ा गया तो वो कड़ियाँ सीधा कातिलों के घर तक जा पहुँची और उसके बाद पुलिस ने उन कातिलों को जेल की सलाखों के पीछे पहुँचा दिया। आज की वारदात एक ऐसे कत्ल की कहानी है जिसमें रुसवाई है, बेवफाई है, धोखा है और इसमें कत्ल की एक ऐसी खौफनाक कहानी सामने आई निकलकर जिसे सुनने के बाद पुलिस वालों के होश भी फाख्ता हो गए थे। जिन कातिलों ने इस कत्ल को अंजाम दिया था उन लोगों ने भी कभी सोचा नहीं था कि वो पकड़े जाएँगे, क्योंकि उनकी कहानी एकदम परफेक्ट थी। लेकिन पुलिस ने जब तफ्तीश करना शुरू किया, हर एंगल से जांच करी, हर छोटे से छोटी जानकारी को, हर बड़े से बड़े सबूत को अच्छी तरीके से समझा, परखा, जाना, तो पुलिस जो है उन कातिलों तक जा पहुँची और आखिरकार वो कातिल पकड़े गए जो चार साल से अपनी जिंदगी को बड़े मजे से काट रहे थे। इस कत्ल के तीन किरदार थे जिसमें तीन कातिल थे और एक कत्ल जिसका हुआ वो शख्स था। दरअसल कहानी में आगे बताऊँ, सबसे पहले आपको बताता हूँ कि इस कहानी की शुरुआत कब हुई। तो साल 2020 में शनिवार के दिन 2 मई को एक शख्स जिनका नाम भैया लाल था, भैया लाल लोधी, वो पुलिस स्टेशन आते हैं, मध्य प्रदेश के अशोकनगर चंदेरी थाना पहुँचते हैं। वहाँ जाकर वो बताते हैं कि उनका बेटा है भृगबान लोधी, वो कुछ दिनों से लापता है। पुलिस मामला गुमशुदगी कर दर्ज करती है और तफ्तीश अपनी शुरू कर देती है। शुरुआत में तफ्तीश में कुछ पता नहीं चलता है तो मामला थोड़ा सा ठंडे बस्ते में चला जाता है। कुछ वक्त के बाद पुलिस को एक जानकारी हाथ लगती है कि जो चंदेरी इलाका है उसके पास एक पहाड़ी है और उस पहाड़ी पर एक इंसान का कंकाल पड़ा हुआ है। पुलिस जो है उस कंकाल को कब्जे में लेती है और उसके बाद उसे जांच के लिए फॉरेंसिक्स में भेज दिया करता है। अब जब पुलिस कंकाल की जांच कर रही थी तो रिपोर्ट में सामने आया कि उस कंकाल जो शख्स है जिसकी वो लाश थी उसकी मौत की वजह थी चोट लगना। अब पुलिस को ये पुलिस को ये पता चल चुका था कि जो भी शख्स था जिसकी जिसका ये कंकाल है उसकी हत्या हुई है, ये कोई नॉर्मल डेथ नहीं है। तो पुलिस मामला दर्ज करती है हत्या का और उसके बाद तफ्तीश अपनी शुरू कर देती है। धीरे धीरे सारे सबूतों को जुटाया जाता है। सबसे पहले पुलिस क्या करती है, चंदेरी थाना के आसपास के इलाकों में खबर भेजती है और पता लगाती है कि उस इलाके के आसपास पिछले एक साल में किस किस के गायब होने की खबर सामने आई है।
पुलिस पूरा एक लिस्ट बनाती है, हर गांव से, हर इलाके से पता लगाने की कोशिश करती है कि आसपास के इलाकों में सबसे पहले कौन-कौन युवक गायब हुए थे। अब पता तो चल जाता है, एक लिस्ट बनकर तैयार होती है और पता चलता है कि कुछ लोग हैं जो गायब हुए हैं। अब पुलिस इसमें सबसे पहले जांच को आगे बढ़ाती है और जांच का दायरा जैसे ही आगे बढ़ाती है तो जिन लोगों के परिवार वालों ने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी उन लोगों के डीएनए सैंपल लिए जाते हैं। अब जैसे ही पुलिस डीएनए सैंपल को लेती है तो पुलिस उन डीएनए सैंपल्स को उस कंकाल से मैच करना शुरू कर देती है। इत्तेफाक से चंदेरी थाने के पास के ही एक इलाका है, वहां पर जो ब्रिक भान लोधी रहते था, जो गायब था तकरीबन 2 मई शनिवार 2020 से, जिसके पिता थे भैयालाल लोधी, जिन्होंने कंप्लेन अपने बेटे की दर्ज कराई थी गुमशुदगी की, उनके साथ वो डीएनए सैंपल कंकाल का मैच हो जाता है। अब पुलिस को यह पता चल चुका था कि ये कंकाल जो है ब्रिकभान लोधी का है, जो 2020 में गायब हुआ था। पुलिस मामले की तफ्तीश करती है। अब सबसे पहले पुलिस उस घर के रहने वाले लोगों को सबसे सबसे बड़ा अपना जो है शक की सुई उन्हीं पर जाते हैं। पुलिस हर एंगल से उस परिवार के आसपास के लोगों के बारे में जानकारी जुटाना शुरू करती है, आस पड़ोस से जानती है, टेक्निकल सर्विलांस की मदद लेती है और उसके बाद धीरे धीरे करके पुलिस जानकारी जुटाते जुटाते पुलिस को तीन लोगों पर शक जो है गहरा जाता है। इन तीन लोगों में जो लोग जो जो नाम शामिल थे वो थी सबसे पहले जो शख्स था ब्रिगबान, उसकी पत्नी पूनम, पूनम के साथ साथ उसका भाई और उसका एक और दोस्त जिस परमार, पूनम परमार और सियाराम, इन तीनों के ऊपर पुलिस का शक गहराता है। अब पुलिस एक एक करके तीनों के बारे में जानकारी जुटा रही थी। पूनम किससे मिलती है, कहाँ जाती है, पिछले तीन सालों में उसने क्या किया, जब से पति का गायब होने की खबर सामने आई है उसकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आए, हर छोटी जानकारी पुलिस पता लगाने की कोशिश करती है। इसी बीच पुलिस जो बाकी दो और लोग थे, परमार और सियाराम, इन दोनों के बारे में भी जानकारी जुटाती है। पुलिस परमार के बारे में जब पता करती है तो अलग कहानी पता चलती है। पुलिस उस, उस सारी कहानियों को अपने पास इकट्ठा कर रही थी, जानकारियों को, सारी जानकारियों को अपने पास जमा करती चली गई। इसके बाद पुलिस जो है जानकारियों को जुटाते जुटाते तीसरे शख्स के पास पहुंचती है, सियाराम के। पुलिस उसके उसके बारे में भी पता करती है। जो भाई था सियाराम पूनम का, उसके बारे में जब पुलिस जानकारी जुटाती है तो पता चलता है कि थोड़ा गुस्से की प्रवृत्ति वाला इंसान था। एक छोटी सी बात थी, लेकिन कहीं ना कहीं पुलिस को पता था कि ये चीज़ भी वजह हो सकती है। बहरहाल पुलिस इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी जमा कर चुकी थी। फिर आखिरकार जब पुलिस ने इन सारी कड़ियों को जोड़ा कि जब ये वारदात हुई, जब ये पूरी कंकाल मिला, उस कंकाल का डीएनए सैंपलिंग हुआ, जब एक एक करके तीन साल तक पुलिस ने जानकारी जुटा ली, उसके बाद जाकर पुलिस ने इन तीनों को पूछताछ के लिए थाने बुलाया।
पहले तो शुरुआत में जैसा होता है, हर कातिल अपने गुनाह को मना करता है कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हमें कुछ नहीं पता, कुछ कहानी हमें नहीं पता है, कैसे हुआ क्या नहीं हुआ। बहरहाल जब तीनों से एक साथ पूछताछ हुई तो तीनों ने अपनी बात को बिल्कुल घुमा दिया, केस को पलटने की कोशिश करी। मगर पुलिस को इतना तो पता था कि कहीं ना कहीं ये तीनों की जो है ना इस पूरे केस में कोई ना कोई कनेक्शन ज़रूर है। तो पुलिस क्या करती है, तीनों को अलग-अलग पूछताछ के लिए बुलाती है। पहले पूनम से बातचीत की जाती है, फिर उसके बाद सियाराम से बातचीत की जाती है और आखिर में जो परमार था उससे बातचीत होती है। और जब इन तीनों से बातचीत होती है तो तीनों ही अलग कहानी बताते हैं पुलिस को। अब यहाँ से पुलिस को यकीन हो गया कि तीनों की कहानियाँ मैच नहीं हो रही हैं, मतलब जो उनका शक है वो यकीनन सही साबित हो रहा है और कहीं ना कहीं यही तीनों कातिल हैं। अब इसके बाद पुलिस तीनों से सख्ती से पूछताछ करती है कि बताओ कैसे हुआ, क्या हुआ, अलग-अलग एंगल से सवालों को घुमाया जाता है, पता करने की कोशिश की जाती है। आखिरकार जाकर ये तीनों टूट जाते हैं और अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं। अब इसके बाद इन्होंने जो कहानी पुलिस को बताई वो सुनने के बाद पुलिस वाले भी हैरान थे। पुलिस ने जब इन लोगों को पूछताछ के लिए बुलाया तो इसमें जो पत्नी थी पूनम, बृजभान लोधी की जो पत्नी थी पूनम, उसने पुलिस को, पुलिस को उसके बारे में जानकारी लगी कि जिस गांव में वो रहती है चंदेरी में, उसी इलाके में उसका जो boyfriend है परमार, वो भी रहता है। अब पुलिस को ये बात थोड़ी अटपटी लगी थी। यही वजह थी कि परमार भी इस पूरे केस में एक सबसे बड़ा पुलिस की जो है, या कह सकते हैं कि पुलिस को उसके ऊपर शक हुआ था। बहरहाल जब पुलिस पूछताछ के लिए पूनम को बुलाती है, परमार को बुलाती है और सियाराम को बुलाती है और तीनों अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं, तो जो कहानी वो पुलिस को बताते हैं उसमें यह था कि पूनम पुलिस को बताती है कि 26 अप्रैल रविवार का दिन था 2020 में, रात करीब 10 बजे के आसपास पूनम ने अपने जो पति था बृजभान लोधी, उससे कहा कि उसे बाथरूम के लिए बाहर जाना है, क्योंकि गांव देहात का इलाका है तो घर के अंदर शौच वगैरह की कोई सुविधा है नहीं थी वहाँ पे, तो इस वजह से वो शौच करने के लिए बोलती है कि मुझे बाहर जाना है। अब रात का वक्त था तो अपने पति से बोलती है कि अंधेरा हो चुका है, मुझे डर लग रहा है, तुम मेरे साथ चलो। बृजभान लोधी जो था अपनी पत्नी के साथ चल देता है कि ठीक है चलो। अब जैसे ही वो तय जगह पर पहुंचते हैं, मतलब कि उस पहाड़ी पर, वहां पर पहले से दो और लोग मौजूद थे, एक परमार और दूसरा सियाराम। परमार जो था वो इसका boyfriend था और सियाराम जो है वो पूनम का भाई था। अब वहां पर सियाराम और परमार दोनों मिलकर एक के बाद एक वार करते हैं बृजभान लोधी पर, जिससे उसकी मौके पर मौत हो जाती है और ये लोग उसकी लाश को झाड़ियों में छिपा देते हैं और उसके बाद वहां से वापस आ जाते हैं। अब पाँच छः दिन के बाद पुलिस में गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखाई जाती है। पुलिस उस मामले को उस टाइम पे ज़्यादा सीरियसली लेती नहीं है और आखिरकार उस रिपोर्ट के तकरीबन एक साल के बाद पुलिस को एक खबर मिलती है कि उसी पहाड़ी पर जहाँ पर जो चंदेरी के पास जो पहाड़ी थी वहाँ पर एक इंसान का कंकाल पड़ा है। और उसके बाद जाकर पुलिस तफ्तीश करते हुए इन कातिलों तक पहुंचती है। मगर तीन साल तक पुलिस इन लोगों के बारे में सारी जानकारी जुटा रही थी और इस जानकारी में हर छोटी जानकारी शामिल थी। मसलन पति के गायब होने के बाद, बृजभान लोधी के गायब होने के बाद पूनम ने क्या किया, किससे मिली, कहाँ जाती है, क्या करती है, आस पड़ोस के लोगों से, अपने मुखबिरों से, टेक्निकल सर्विलांस, हर तरीके से पुलिस इन लोगों पर नज़र रख रही थी। और आखिरकार जब सारे सबूतों की कड़ियों को जोड़ा गया तब जाकर ये पूरा का पूरा केस दुनिया के सामने आया और कातिल तक पुलिस जा पहुंची। फिलहाल मंगलवार को पुलिस ने इन लोगों को कोर्ट में पेश किया और अभी ये लोग जेल की सलाखों के पीछे हैं। इस केस में ये बात क्लियर है कि चार साल पुराना कत्ल का वो केस पुलिस ने कंकाल मिलने के तीन साल के बाद सॉल्व किया। मतलब सोचिए कि किस तरीके से पुलिस ने तफ्तीश करी थी, पूरे मामले की जांच करी। मगर इस केस में कत्ल की वजह जो बनी वो सबसे ज़्यादा लोगों को हैरान करती है। दरअसल महिला ने अपने पति का कत्ल सिर्फ इस वजह से कर दिया था, या यूं कहूं कि सिर्फ इस वजह से नहीं, महिला ने अपने पति का जो कत्ल किया वो इसलिए किया क्योंकि पति ने उसके प्राइवेट पार्ट में टॉर्च डाल दी थी। वो अपनी बीवी को रुसवा करता था, उसके कैरेक्टर पर शक किया करता था, उसके साथ मारपीट करता था, उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ करता था, उसे बेइज्जत करता था दुनिया के सामने, मतलब हर तरीके से उसका कैरेक्टर असैसिनेशन करता था। और यही बात उस महिला को बहुत ज़्यादा चुभ गई थी, इसीलिए उसने अपने भाई और अपने जो प्रेमी था उसके साथ मिलकर कत्ल की वारदात को अंजाम देने का प्लान बनाया। और 26 अप्रैल 2020 से पहले इन लोगों ने पूरी प्लानिंग करी कि किस तरीके से बृजभान लोधी की हत्या करेंगे। महिला ने प्लान किया पूनम ने कि वो बहाने से पहाड़ी पर लेकर आएगी अपने पति को और उसके बाद रात के अंधेरे में कुल्हाड़ी से वार करके या उसकी हत्या कर देंगे और लाश को छिपा देंगे। ऐसा ही बिल्कुल इन लोगों ने किया। मौके पर पहुंचे इन लोगों ने, पूनम बहाने से शौच के इसको वहाँ पर लेके गई अपने पति को। वहाँ पहले से मौजूद परमार और सियाराम ने मौका पाते ही इन, इसके ऊपर बृजभान लोधी पर हमला कर दिया। हमला करके उसकी हत्या करी। हत्या करने के बाद लाश को झाड़ियों में फेंक कर वहाँ से वापस आ जाते हैं। मगर चार साल तक अपनी ज़िंदगी को बड़े मज़े से काटने के बाद पुलिस की तफ्तीश ऐसी रही कि हर छोटी जानकारी जुटाई गई और आखिर में पुलिस ने इन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। इस पूरी कहानी के ऊपर, इस पूरे कत्ल की वारदात के ऊपर आपका क्या कहना है, आपका क्या सोचना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी देश और दुनिया की क्राइम की खबरों के लिए देखते रहिए crime Tak.